Hello student, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में आप लोग पढ़ने वाले हो Class 4 की EVS की बुक Looking Around से Chapter 6, और Chapter 6 है आपके लिए Omana's Journey, यानी एक बच्ची है जिसका नाम ओमना है, उसकी जर्नी के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलो फिर स्टार्ट कर लेते हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट भाई ये FRIENDS@PREPARATION ये वाला चैनल और इसके अलावा मेरे नाम से krishnashah सेकंड चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। Omana and her friend Radha were very excited. They were going on a train trip to Kerala. Omana और उसकी एक फ्रेंड है जिसका नाम राधा है, ये दोनों ही फ्रेंड है काफी एक्साइटेड हो हुए हुए हैं। और एक्साइटमेंट की वजह ये है कि ये दोनों ही बच्चे राधा और ओमना, ये दोनों ही बच्चे एक ट्रेन ट्रिप पर केरला जाने वाले हैं। ओ, केरला जाना है और वो भी ट्रेन से, कितना मजेदार होने वाला है। इस बात को सोच के दोनों ही फ्रेंड ओमना और इसकी फ्रेंड राधा काफी खुश हो रहे हैं और काफी एक्साइटेड हो रहे हैं। ठीक है, अब केरला कहाँ है मैप में, पहले तो ये पता होना चाहिए आप लोगों को भाई। ठीक है, तो चलो फिर मैं आप लोगों को केरला दिखा देता हूँ। तो ये है हमारी कंट्री इंडिया का मैप, और हमारी कंट्री में अगर साउथ में जाओ बिल्कुल नीचे, तो ये जो पोर्शन आपको बच्चों दिख रहा है, ये वाला पोर्शन, ये है हमारा स्टेट केरला। ठीक है, तो सबसे नीचे लास्ट में ये स्टेट है केरला, जहां पर ये दोनों बच्चे जर्नी करने वाले हैं, ओमना और उसकी friend Radha. Omana was going to her grandmother's house and Radha was going with her family for a holiday. अच्छा, ओमना जो है वो अपनी ग्रैंड मदर के घर जा रही है इसलिए खुश हो रही है, और जो राधा है उसकी खुशी की वजह यह है कि उसकी फैमिली एक फैमिली टूर पर, यानी स-, दोनों फैमिली मिलकर के इकट्ठे होकर के हॉलीडे में सेलिब्रेट करने के लिए वहां जा रहे हैं। Omana's father had gone to book train ticket for both of the family. अच्छा, ओमना के जो पापा हैं, ओमना's फादर यानी ओमना के जो पापा है, उन्होंने क्या किया कि दोनों ही फैमिली के लिए, राधा की फैमिली के लिए भी और ओमना की फैमिली के लिए, जितने भी मेंबर हैं इन सब के लिए ट्रेन की टिकट रिजर्वेशन बुक करने के लिए जा रहे हैं भाई। तो इस बात को जान करके दोनों ही फ्रेंड ओमना और राधा दोनों ही काफी खुश हो रहे हैं कि भी हमें एक मजेदार मौका मिलने वाला है, हम लोग साथ में जर्नी करेंगे और एंजॉय करने वाले हैं। Then just 2 days Before their journey Radha fell down. ओ, ट्रेन की टिकट बुक हो गई, जर्नी डिसाइड हो गई, जर्नी की पूरी प्लानिंग हो गई और हॉलीडे को सेलिब्रेट करने का एक नया तरीका इन लोगों ने ढूंढ निकाला। लेकिन भाई जैसी जर्नी स्टार्ट होने वाली थी, जस्ट टू डेज बिफोर, यानी कि जब जिस दिन इनकी ट्रेन की टिकट थी उससे दो दिन पहले राधा भाई चोट लग गई उसे और वो गिर गई। ओ, from her bicycle and fractured her right leg. ओहो, जो ओमना है और उसकी जो फ्रेंड है जो राधा, दोनों एक साथ जाने वाले थे, तो राधा को भाई चोट लग गई है। अब राधा को जो चोट लग गई बच्चों, उसके राइट लेग में फ्रैक्चर हो गया, ठीक है, और इस फ्रैक्चर की वजह से अब वो लगता है इस ट्रिप पर नहीं जा पाएगी। और ये जो चोट लगी उसे साइकिल चलाने पे, जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, बाइसाइकिल, और यूजली जो हम हिंदी में इसे साइकिल भी बोल देते हैं, तो साइकिल चलाते हुए उसे दो दिन पहले चोट लग गई। Her leg was not in, was in plaster, और उसका जो पैर था वो किसमें प्लास्टर हो रखा है उसके पैर में, यानी कि उसके पैर में फ्रैक्चर हो गया, अब प्लास्टर भी हो गया। The doctor said that she would, she should not move her leg for six week. और डॉक्टर ने तो ये भी बोला कि सिक्स वीक तक, यानी छह हफ्ते तक भी कोई भी मूवमेंट होनी ही नहीं चाहिए। ये डॉक्टर ने उसे एडवाइस भी दे रखा है। अच्छा मुझे ये बताओ, जो सिक्स वीक है बच्चे, ठीक है, सिक्स वीक है, तो सिक्स वीक को अगर आप डेज में कन्वर्ट करोगे तो नंबर ऑफ डेज कितने होंगे, कोई बता सकता है मुझे भी? अब देखो बहुत सारे बच्चे वीडियो देखते हैं बट रिप्लाई नहीं करते हैं भाई। मैं ये समझता हूं कि वो बच्चे सिंसियरली पढ़ते ही नहीं है। अच्छा आज आप लोग भी मुझे कमेंट करके बता दो कि सर हम लोग सिंसियरली पढ़ाई करते हैं। आप सोच रहे हो कैसे बताएं सर, तो भाई सिंपली जो मैंने क्वेश्चन पूछा है कि सिक्स वीक को डेज में कन्वर्ट करने के लिए, तो सिक्स वीक में नंबर ऑफ डेज कितने होते हैं बच्चों, ये मुझे आप लोग कमेंट करके बताना, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं भाई। Radha's family had to cancel their tickets. और राधा की जो फैमिली है अब उन्होंने डिसाइड किया है कि भी अब वो लोग क्या करेंगे, जो ट्रेन टिकट बुक हो गई थी उसे अब कैंसिल कर देंगे, यानी अब वो हॉलीडे को सेलिब्रेट करने के लिए जो केरला जाने वाले थे ओमना के ग्रैंड मदर के पास, अब वो नहीं जाएंगे। The two friend were very sad, they had made so many plans. और ये दोनों जो फ्रेंड है राधा और उसकी फ्रेंड ओमना, इन दोनों बहुत सैड हो गए, बहुत दुखी हो गए। क्यों? क्योंकि भी इन दोनों ने प्लान कर रखा था कि भी हम लोग जाएंगे, एंजॉय करेंगे, मस्ती करेंगे, घूमेंगे, बट अब ये सारी प्लानिंग फ्लॉप हो गई भाई, ये सारी प्लानिंग खराब हो गई। हम्म, बहुत बुरा हुआ इन लोगों के साथ, है ना। चलो अब आगे पढ़ते हैं भी आगे स्टोरी में क्या होता है।
About what they would do together on the trip. उन लोगों ने प्लानिंग किस बारे में की थी कि ट्रिप में यानी जर्नी में दोनों क्या क्या करेंगे, क्या खाएंगे, क्या खेलेंगे, कैसे एंजॉय करेंगे, कैसे मस्ती करेंगे। ये सारी की सारी प्लानिंग क्या हो गई, फ्लॉप हो गई भाई, सारी प्लानिंग खराब हो गई। Then Radha's, Radha's amma had an idea. अच्छा, उसके बाद जो राधा है उसकी मम्मी, अम्मा यानी कि मम्मी, तो राधा की मम्मी के पास एक आइडिया आया, आइडिया यानी एक विचार आया, एक दिमाग में एक सुझाव आया। क्या आया, पढ़ते हैं भाई। Omana, why don't you write down everything about your trip in a diary. अच्छा, राधा की मम्मी कहती है कि ओमना क्यों नहीं तुम ऐसा करते हो कि जो भी तुम इस ट्रिप में करने वाले हो, ठीक है, जो जैसी जैसी ट्रिप की जर्नी होगी, जो जो तुम जहां जाओगे, इस चीज को तुम एक डायरी में क्यों नहीं नोट कर लेते हो। जब तुम डायरी में नोट कर लोगे तो भाई बहुत अच्छा रहेगा। यानी अब राधा की मम्मी तो जाने वाली है नहीं और ना ही राधा जाने वाली है, तो उन्होंने क्या किया, ओमना को बोला कि ओमना तुम ऐसा करना, डायरी में लिख लेना, जो भी चीज तुम देखोगे ट्रिप में, जो भी चीज तुम करने वाले ट्रिप में, या जो जो चीज इवेंट तुम्हारे साथ ट्रिप में होगी, उसे तुम एक पेन और एक डायरी लिख करके उसमें क्या करना, नोट करने लग जाना, सारी चीजें नोट कर लेना। मेरे दिमाग में ये आइडिया आया है, ये राधा की मम्मी ने बोला। Then when you come back Radha can read all about your trip. और जब तुम वापस आओगे, व्हेन यू कम बैक यानी कि जब तुम वापस आओगे तो तुमने जो भी ट्रिप में किया है, जो भी चीजें ट्रिप में हुई, वो सारी चीजें राधा उसको पढ़ सकती है। This was, this way you will not forget anything. और इस तरह से तुम जो ट्रिप में कई बार होता है ना बच्चों कि आप कहीं जाते हो घूमने के लिए, आप बहुत इंजॉय करते हो, और जब वापस आते हो तो आपके फ्रेंड पूछते हैं अच्छा अच्छा क्या हुआ था बताओ, उसके बाद क्या हुआ था बताओ, फिर आगे क्या हुआ था बताओ। पर भाई आपको 10 में से हो सकता है 5 थिंग्स ही रिमेम्बर रखते, याद रखते हो, बाकी 5 भूल जाते हो। अक्सर ऐसा होता है बच्चों हम लोगों के साथ कि हम सारी बातों को याद नहीं रख पाते। तो उस राधा की मम्मी ने बोला कि भाई तुम ऐसा करना, इन सारी चीजों को नोट कर लेना, किसमें, डायरी में, एक पेन लेना और भी डायरी लेना और उसमें सारे इवेंट को नोट कर लेना। अब जब वापस आओगे तो राधा इन सारी इवेंट को, ट्रिप से रिलेटेड सारी चीजों को पढ़ लेगी और इससे तुम वो सारी चीजें भूल भी नहीं पाएगी, है ना। कितना अच्छा रहेगा। It will also help you to pass the time on the train. और तुम्हारे लिए जो तुम अकेले जा रहे हो ट्रेन में, जो अकेले जा रहे हो, जो ट्रिप में ट्रेन की राधा जा नहीं रही है, अब तुम अपने फैमिली के साथ ही जा रहे हो, तुम्हारी जो फ्रेंड तुम्हारे साथ नहीं जा रही है, तो तुम्हारे लिए टाइम पास करना भी जो मुश्किल हो रहा था, अब टाइम पास करना यानी कि समय बिताना भी आसान होगा। क्यों? क्योंकि तुम ट्रेन में जो भी चीजें होगी उन सारी चीजों को क्या करोगे, नोट कर लोगे, हम्म, है ना। तुम्हारे लिए भी हेल्प हो जाएगी, तुम्हारा टाइम भी अच्छे से गुजर जाएगा और राधा के लिए भी अच्छा रहेगा। जब रा-, तुम वापस आओगे तो राधा इन सारी स्टोरीज को पढ़ सकेगी, है ना, एक अच्छा आइडिया इस तरह से। अच्छा बच्चों एक क्वेश्चन और भाई, आप में से मुझे लगता है कोई भी बच्चा शायद डायरी नहीं लिखता होगा, मतलब मोस्ट प्रोबेबली Class 4 के स्टूडेंट तो डायरी नहीं लिखते हैं। क्या आप किसी ऐसे मेंबर को, अपनी फैमिली मेंबर को जानते हो जो डायरी में कुछ कुछ लिखते हैं कि आज हमने ये किया, आज हमने वो किया, या कोई भी प्लानिंग करते हैं वो लोग डायरी में नोट करते हैं? तो कैसे कोई ऐसा मेंबर है आपकी फैमिली में या कोई ऐसा फ्रेंड है आपका जो डायरी राइटिंग करते हो, तो उनके बारे में मुझे बताना भाई, ठीक है। अच्छा, और हाँ, उनका नाम बताना मुझे कि my father write in diary, या फिर आपके पापा मम्मी जो भी मेंबर आपके फैमिली के हो या फ्रेंड के हो, उनके बारे में मुझे कमेंट करके बताना भाई। मैं, मैं तो आप लोगों के कमेंट का बहुत वेट करता हूँ भाई, एक एक कमेंट पढ़ता हूँ। कुछ बच्चे तो भाई कुछ कुछ लिखते हैं तो मजा आता है, कुछ बच्चे नहीं लिखते तो उनके बारे में मुझे पता ही नहीं चल पाता, ठीक है। तो लिखना जरूर। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। Both the friends thought this was a good idea. अब दोनों ही फ्रेंड, ओमना भी और राधा भी, दोनों ने सोचा हाँ ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। और Omana went home and found a notebook with black pages to write all about her journey. अच्छा, फिर ओमना अपने घर गई और फिर उसने जो मतलब सोचा था, इन्होंने जो प्लानिंग की थी कि हम लोग डायरी में लिखेंगे, तो उसने एक नोटबुक लिया जिसमें ब्लैंक पेजेस थे, यानी कि खाली पेजेस थे, उसमें उसने ये सारी चीज़ों को लिखने के बारे में डिसाइड कर लिया और ये सारी चीज़ें नोट भी कर ली। और देखो बच्चों, अगर आप ध्यान से देखो, ये जो, जो स्क्रीन पे आप देख रहे हो आपकी बुक से ही है ये, तो ये भी एक तरह से क्या है, ये डायरी ही रीड कर रहे हैं हम लोग, है ना। ऐसा लग रहा है ना जैसे डायरी में ही लिखा हुआ सब कुछ। ये स्टोरी भी हम लोग कहाँ से रीड कर रहे हैं, डायरी में ही रीड कर रहे हैं, है ना, कितना मजेदार। Here are some pages from Omana's diary for you to read. अच्छा, अब आप लोगों से बोला जा रहा है कि ओमना ने उस जर्नी में क्या-क्या लिखा था, क्या-क्या इवेंट उसके जर्नी में हुआ था, उन सब चीजों को अब हम पढ़ने वाले हैं भाई। चलो भाई पढ़ते हैं भाई ओमना क्या लिखती है अपनी डायरी में बच्चों। और तो सबसे पहले तो उसने अपना टाइटल डाला है, क्या डाला है, ओमनास डायरी। जैसे आपकी जो कॉपी होती है आप लोग क्या करते हो, अपना नेम लिखते हो, ठीक है, क्लास लिखते हो, रोल नंबर लिखते हो और इसके अलावा सब्जेक्ट लिखते हो, ये सारी चीजें लिखते हो। तो ओमना ने अपने डायरी में लिखा ओमनास डायरी, कि ये किसकी डायरी है, ओमना की डायरी है। और उसने एक डेट डाला, और डेट क्या है, 16 मई, ये एक डेट डाल दिया उसने, ठीक है। टाइम भी ये देखो, उसने टाइम के लिए ड्रॉ भी कर दिया कि 11:35। अगर आप देखो, आप लोग भी टाइम देखना सीख गए होगे अब तक तो, तो 11:35 टाइम हो रहा है, उसने एक ड्रॉ भी कर दिया। वाह, कितना अच्छा डायरी बना दिया उसने। और अगर पिक्चर हो तो हम लोग पिक्चर भी इस तरह से डायरी में पेस्ट कर सकते हैं, जो भी जर्नी है या ट्रिप के लिए हम गए हुए हैं। As soon as we we had reach the station we check out names on the reservation chart. तो सबसे पहले उसने क्या लिखा कि जैसे ही हम लोग, जैसे ही हम लोग स्टेशन पहुंचे तो सबसे पहले हमने क्या किया, रिजर्वेशन चार्ट देखा और उसमें अपना नाम देखा, क्योंकि भाई इससे कंफर्म पता लगता है हमें कि हमारा किस कोच में हमारी सीट रिजर्व्ड है, यानी कि हमारी सीट कहाँ है, कहाँ पे हमें बैठना है। ये सारी इंफॉर्मेशन बच्चों हमें किससे मिलती है, रिजर्वेशन चार्ट से मिलती है। तो सबसे पहले जैसे स्टेशन पहुंचे तो उन्होंने जाके चेक किया कि भी रिजर्वेशन चार्ट कहाँ है और अपना नाम देखा।
Soon the train reach the platform, we saw that the coach was already full. और जैसे हम लोग जब वो जो ट्रेन का जो प्लेटफॉर्म है उस प्लेटफॉर्म पे जब ट्रेन पहुंची तो हमने देखा जो कोच है बिल्कुल फुल है वहां पे, यानी कि उसमें बहुत क्राउडेड है, लोग ऑलरेडी उसमें, मतलब होता भी यूजली है कि जब भी आप स्टेशन पे जाओगे, प्लेटफॉर्म पे जाओगे तो आप देखोगे वहां पे ऐसा नहीं आपको खाली मिलेगा, बहुत सारे लोग होंगे। जैसे आप लोग जर्नी कर रहे हो उसी तरह से दूसरे लोग भी जर्नी कर रहे होते हैं। तो इसलिए वो बोल रहे हैं soon the train reach the platform, जैसे ही ट्रेन प्लेटफॉर्म पे पहुंचती है वी सॉ that, हम लोग देखते हैं the coach was already full, जो कोच है वो पहले से ही फुल था। The train had start early in the morning from Gandhidham in Kutch. अच्छा, ये जो ट्रेन है ये ट्रेन इनिशियली उस जहां स्टेशन से वो आ रही है वहां से नहीं, बल्कि ये पीछे से आ रही है। और कहां से आ रही है? गांधीधाम जो स्टेशन है वहां से आई है। अच्छा, अभी गांधीधाम स्टेशन का है इन कच्छ। कच्छ किसमें? तो आप कह सकते हो कच्छ गुजरात में बच्चों, वहां से ये ट्रेन आई हुई है। चलो मैं आपको एक बार गुजरात की लोकेशन बताता हूं कि उसमें कच्छ कहाँ है, ठीक है। तो भाई हमने इंडिया का मैप आपको पहले भी दिखाया था मैंने आपको। तो देखो बच्चों ये वाला जो पोर्शन है, ये जो मैं सर्कल जैसा बना रहा हूं, ये है भाई गुजरात, ठीक है, ये है गुजरात। और ये गुजरात में इस जगह से, और भाई ये जो आपको दिख रहा है नीचे ये जगह यानी कि केरला, यहां से ये लोग जर्नी करने वाले हैं। यानी कि पहले तो ये गुजरात जाएंगे, ठीक है, ट्रेन, फिर ट्रेन कहां से पास होगा, उसके बाद महाराष्ट्र से पास होगा भी। अब महाराष्ट्र के बाद क्या है, कर्नाटका, कर्नाटका पास होगा, और कर्नाटका के बाद भी जाके केरला आएगा। यानी कि इस ट्रेन का जर्नी का रूट बताया मैंने आपको, गुजरात से स्टार्ट होकर के केरला तक जाएगा, बीच में महाराष्ट्र भी क्रॉस करेगा और महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटका भी क्रॉस करेगा। यानी ये चारों स्टेट ये ट्रेन कवर करने वाली है, और फिर लास्ट में ये केरला पहुंच जाएगी। तो उन्होंने उसने देखा कि भी ये जो ट्रेन है ऑलरेडी फुल है, यहाँ पे तो लोग पहले से बैठे हुए हैं और ट्रेन भरी हुई है। जो कोचेस वगैरह हैं इसके डब्बे, जिसे हम हिंदी में भी बोलते हैं ना ट्रेन के डब्बे, भी भरे हुए लोग, ऐसा नहीं खाली डब्बे हैं वहां पे, लोग ऑलरेडी वहां पे उसमें बैठे हुए भी हैं। चलो अब आगे बढ़ते हैं। When the train came there was so much confusion. और जैसे ट्रेन भी वहां पे स्टेशन पे पहुंच जाती है, प्लेटफॉर्म पे लग जाती है, तो वहां पे एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन होती है। कंफ्यूजन किस बात की, अब वो जानते भी। People were getting off and other were pushing and trying to, भी जो कुछ लोग ऐसे होंगे ना जो ट्रेन से ऑफ यानी कि ट्रेन से उतरना चाह रहे होंगे। Other were pushing and trying to put their luggage inside. अब कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो अपने लगेज यानी जो उनके पास जो सामान है, जैसे ये देखो कुली है ना, इनके पास लगेज है, ठीक है, ये देखो इनके पास कोई बैग है, और ये आपको दिख रही है इनके पास भी एक पर्स है। तो यानी इनके पास जो भी लगेज है, जिसके पास जो भी सामान है, उस सामान को वो ट्रेन के उस कोच में उसमें एंटर कराने में यानी कि अंदर ले जाने के लिए पुश कर रहे हैं।
ऑल फ्रॉम वन डोर, और एक ही दरवाजे से, यानी कुछ लोग तो भाई उस ट्रेन में बोर्ड होने की कोशिश कर रहे हैं, बोर्ड यानी ट्रेन पे चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, अब कुछ लोग ऐसे हैं जो डीबोर्ड हो रहे हैं, डीबोर्ड यानी ट्रेन से उतरने की कोशिश कर रहे होंगे, है ना, कि कुछ लोगों को ट्रेन में अंदर जाना होता है, कुछ लोगों को ट्रेन से उतरना होता है। तो इस चक्कर में भी एक कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है, और दरवाजा एक ही है तो रश तो होगा ही होगा, और वही चीज यहां भी हो रही है। तो इस चीज को ओमना ने अपनी डायरी में नोट किया भाई बाद में। अच्छा, अब आगे पढ़ते हैं क्या होते हैं। We saw we we somehow manage to get it, और फिर वो कह रही है कि we somehow manage to get it, किसी तरह से बड़ी मुश्किल से हम लोगों ने मैनेज किया इसके अंदर, यानी इस ट्रेन के डब्बे में पहुंचने में। Find our seat and put our luggage under them, फिर भी हम लोगों ने अपनी सीट भी देख ली भी हमारी सीट कहाँ पे है, और उसके बाद जो हमारा जो लगेज था यानी जो सामान था अपनी सीट के नीचे हम लोगों ने रख दिया। By the time the train started, और इसी बीच में ट्रेन जो है वो स्टार्ट हो गई यानी चल पड़ी। Most people had found their seat and manage their luggage, और ज्यादातर लोग जो कि इस ट्रेन में बोर्ड होने की कोशिश कर रहे थे यानी ट्रेन में चढ़ने की कोशिश कर रहे थे, उन सबको भी अपनी अपनी सीट मिल गई भी, और उनके पास जो भी लगेज था उन लोगों ने उसे अरेंज किया। भाई ये देखो, जैसे आप लोग ये ट्रेन देख रहे हो, यहाँ पे लोगों ने ऊपर ये लगेज रखा हुआ है, अपना जो भी सामान वगैरह उसे अच्छे से रख लिया है। तो आप लोगों ने भी देखा होगा जब भी आपने ट्रेन जर्नी की होगी तो भी स्टार्टिंग में जब ट्रेन में बोर्ड या डिबोर्ड हो रहे होते हैं, चढ़ रहे हैं उतर रहे होते हैं, उस टाइम काफी प्रॉब्लम हो जाती है, कहीं कंफ्यूजन क्रिएट होता है। उसके बाद धीरे धीरे लोग अपनी सीट को ढूंढ लेते हैं और जो भी उनके पास लगेज वगैरह होता है उसको सेटल डाउन कर लेते हैं, कोई सीट के नीचे, कोई जहां पे भी उनको प्लेस मिल जाता है उसके अकॉर्डिंग उसे अरेंज कर लेते हैं। तो ये ओमना बता रही कि सब लोगों ने अपनी सीट को मैनेज कर लिया, सबको सीट मिल गई और लगेज को भी सेटल कर दिया जहां पे भी उनको लगाना था। After some time the ticket collector, और कुछ देर के बाद एक टिकट कलेक्टर, देखो ये है टिकट कलेक्टर, ठीक है, जो एक ब्लैक कलर की कोट पहनते हैं। After the time ticket collector came and check our ticket to see what we what we were in our proper seat. अच्छा, जो टिकट कलेक्टर हैं, कुछ देर के बाद जब हम लोग सब लोग चढ़ गए, हमारे चढ़ने के बाद एक टीसी या फिर आप कह सकते हो टिकट कलेक्टर भी आ गए और उन्होंने हमारी टिकट को देखी कि भी हम लोग अपने प्रॉपर हमारी जो सीट है वहां पे हम लोग बैठे हैं या नहीं बैठे। कई बार क्या होता है, लोगों के पास रिजर्वेशन तो होता है बच्चों, बट वो गलत बोगी में यानी गलत कोच में जाके बैठ जाते हैं या गलत सीट पे बैठ जाते हैं। और कई बार तो ऐसा भी होता है लोग गलत ट्रेन में भी चढ़ जाते हैं, मतलब जाना कहीं और होता है और किसी और ट्रेन में चढ़ जाते हैं। और कई बार लोग ऐसा भी करते हैं कि बिना टिकट मीन्स विदाउट टिकट भी जर्नी करते हैं। तो उन सारी चीजों को चेक करने के लिए टीसी भी क्या करते हैं, ट्रेन में रहते हैं और वो इन सारी चीजों को वेरीफाई करते हैं। ओ, सब लोग प्रॉपर अपनी सीट पे हैं, सबके पास टिकट है, अगर जिनके पास टिकट नहीं है तो उनके ऊपर फाइन इंपोज करते हैं, यानी उनसे पैसे लेते हैं, एक जुर्माना लगाते हैं उनके ऊपर।
आमना एंड अप्पा, यानी sorry Amma and Appa had the lower berth. जो इसकी मम्मी है, अम्मा मीन्स होता है मम्मी, ठीक है, अप्पा यानी कि पापा, तो उसके जो मम्मी और पापा है उनकी जो सीट थी लोअर बर्थ थी। Unni and I had the middle berth. अच्छा, इसमें बताया जा रहा है जो उन्नी इनकी फैमिली में कोई रिलेटिव है वो, और जो ये बच्ची है जिसका नाम ओमना है, इन दोनों का जो है मिडल बर्थ है। आप लोग जानते हो एक लोअर बर्थ होता है, एक मिडल बर्थ होता है और उसके बाद अपर बर्थ होता है। तो दोनों जो लोअर बर्थ है उसके इसमें पापा का और उसकी मम्मी की सीट है, और अपर सॉरी मिडल वाले में क्या है कि ओमना का और ओमना के अलावा उन्नी, मतलब हो सकता है उसकी सिस्टर हो, ठीक है, तो उसकी उसकी सीट है। और इसके साथ साथ भी जो अपर बर्थ है उसके बारे में जानते भी उसमें किसकी सीट है। हम्म berth there were two college student who have the upper berth. अच्छा, वो बता रही है कि कुछ दो कॉलेज स्टूडेंट हैं, जिस तरह से भी आप लोग अपने घर में रह करके स्कूल जाते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं डिफरेंट स्टेट में जाकर के, यानी कि एक स्टेट से या फिर डिफरेंट सिटी में जाके स्टडी करते हैं, तो उसके लिए उन्हें क्या करना होता है, जर्नी करना होता है बच्चों, तो जर्नी करते हैं वो स्टूडेंट भी। तो बता रही है there are two college student who have the upper seat, और ये जो अपर सीट किन की है भी उन कॉलेज स्टूडेंट की। देखो इस टाइप का होता है, मैं एक बार आप लोगों को एक थोड़ा सा आइडिया देता हूँ। यहाँ पे लोअर सीट होती है भाई, ठीक है, फिर यहाँ पे एक मिडल सीट होती है, और उसके ऊपर सबसे ऊपर क्या होता है, अपर सीट होती है। तो भी लोअर सीट में यहाँ पे तो उसकी मम्मी बैठ गई, यहाँ उसके पापा बैठ गए, और यहाँ पे मान लो ओमना बैठ गई, और जो उन्नी उनकी फैमिली में एक और मेंबर है वो बैठ गई, ठीक है। इसके ऊपर जो ये ये जो अपर सीट है, इधर वाली अपर सीट और इधर वाली जो अपर सीट है, यहाँ पे क्या है, दो कॉलेज स्टूडेंट है उन लोगों की सीट रिजर्वेशन रिजर्व्ड है, यानी कि इस तरह से इस पूरे कैबिन के अंदर ये लोग बैठे हुए हैं, ठीक है। तो I hope आपको एक आइडिया भी लग गया होगा कि ट्रेन के कोच में किस तरह से सीट होती है। हाँ, इसके अलावा सामने की भी दो सीट होती है, जिससे लोअर और फिर अपर आप बोल सकते हो, साइड लोअर और साइड अपर, ये एक्स्ट्रा सीट होती है, यानी कि एक केबिन के अंदर टोटल एट सीट होती है बच्चों। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब आते हैं भाई अपनी स्टोरी पे। On the other on the other berth there is a there is a family with two children. अच्छा, बाकी जो दो सीट है यानी कि साइड लोअर या साइड अपर, तो उसमें एक फैमिली है जिसकी उस फैमिली में दो बच्चे भी हैं। They seems to be about our age, और वो जो उनकी जो एज है वो हमारी उम्र के ही है, मतलब जिस एज की ओमना है, ओमना की एज की इसमें दो बच्चे और भी है। I will go and talk to them later. अब वो कह रही है कि मैं इसके पास जाके, यानी जो दो बच्चे हैं उनके पास मैं जाऊंगी और उनसे मैं बातचीत भी करूंगी, ऐसा ओमना बोल रही है, अपनी डायरी में लिख रही है। Now I am sitting near now I am sitting near the window And I saw start writing about our journey. अच्छा, अब ये कह रही है कि भैया इस टाइम तो मैं कहाँ पे बैठी हूँ, विंडो के पास बैठी हुई हूँ, ठीक है। और भी जो भी विंडो के पास बैठी हूँ तो मैंने अभी क्या किया कि जो अपनी जर्नी है, जो भी चीज जर्नी में हो रहा है उस चीज को मैंने लिखना स्टार्ट कर दिया है। Just, just as I had promise you, यानी कि उसने अपनी फ्रेंड यू का मतलब यहाँ पे क्या है, राधा है, कि जैसे मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया था कि मैं डायरी राइटिंग करूंगी, डायरी में सब कुछ लिखूंगी, सारे इवेंट को नोट करूंगी, तो मैंने उस प्रॉमिस को जो किया था उसे कीप कर रही हूँ, उसे ध्यान रख रही हूँ उस प्रॉमिस को, और भी वो जो काम मैंने बोला था वो मैं कर रही हूँ, यानी अपनी डायरी लिख रही हूँ। I will stop now, और लिखते लिखते बोल रही है कि I will stop now because Amma has open the tiffin box. अच्छा, मैं अब लिखना बंद करती हूँ कि जो अम्मा है यानी जो मेरी मम्मी है उसने क्या किया, टिफिन ओपन कर दिया है। Amma had packed, Amma had packed a lot of food, dhokla, chutney, lemon rice and some mithai. अच्छा, जर्नी के लिए उसकी मम्मी ने क्या किया है, ढोकला, क्योंकि ये जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुई थी बच्चों, गुजरात से स्टार्ट हुई थी ना। तो गुजरात में क्या होता है, ढोकला क्या है, एक कह सकते हैं गुजराती फूड है, ठीक है, गुजराती फूड है। तो फिर ये बोल रही कि भैया हम लोग, जो मेरी मम्मी है, वो मेरी मम्मी ने क्या किया है कि भैया अभी टिफिन ओपन कर लिया और उस टिफिन में क्या क्या रखा है, ढोकला रखा है, चटनी रखा है, लेमन राइस रखा है और कुछ मिठाई भी रखी है, सब मिठाई, जैसे जलेबी फाफड़ा खाते हैं ना, फाफड़ा खाते हैं, उसका जलेबी भी खाते हैं लोग, तो एक तरह से मिठाई भी ये कह सकते हो एक फूड आइटम है जो गुजराती लोग खाते हैं हम लोग, ठीक है। तो जिसके अंदर आप ये कह सकते हो कि ये चीज भी रखते हैं। अच्छा, तो उसकी मम्मी ने क्या किया, ये ओपन कर लिया और भी खाना स्टार्ट करने वाले, तो इसलिए बोल रही है कि अब मैं लिखना बंद करती हूँ क्योंकि मेरी मम्मी ने क्या किया हुआ है, टिफिन ओपन कर दिया है। माई माउथ इज वाटरिंग, और मेरे मुंह में तो भाई पानी आ गया भाई। I will write more later, और मैं बाकी जो चीजें हैं इस चीज को भाई बाद में लिखूं। अच्छा एक बात बताओ भाई, जब ये खाने की पीने की चीजों की बात आती है भाई, चाहे ढोकला, चटनी, फाफड़ा, जलेबी या किसी भी चीज की जो भी स्वादिष्ट, जो भी आपकी फेवरेट है, भैया आप लोगों के मुंह में भी पानी आता है क्या? जैसे ओमना के मुंह में पानी आ रहा है, जैसे वो बोल रही है माई माउथ इज वाटरिंग, कि मेरे मुंह में तो भाई पानी आ रहा है। क्या बच्चों आपके मुंह में भी इस टाइप से पानी आता है क्या? जरा बताना भाई, मेरे मुंह में तो अभी पढ़ाते पढ़ाते आ रहा है, आप लोग अपना बताना भाई, ठीक है। चलो अब ये जो स्टोरी थी, स्टोरी का हाफ पार्ट तो हमने पढ़ लिया भाई, ठीक है। अब आपके लिए बच्चों क्वेश्चन है, तो ये कह रही है बाकी चीजें हम लोग बाद में करेंगे, तो अब हमारे लिए कुछ क्वेश्चन है, उसके बाद जो बाकी की स्टोरी है क्वेश्चन आंसर करने के बाद होगी भाई, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन बच्चों आप लोगों के लिए ये है, ये है why was it so crowded at the door of the coach. जो कोच है यानी कि जो ट्रेन का जो डब्बा है या फिर कैसे ट्रेन की जो बॉगी है या उसमें उसके जो दरवाजे थे, दरवाजे के पास वो क्राउड क्यों था, लोगों की भीड़ क्यों थी, ये आपको बताना है भाई, ठीक है। जब उसने जब वो ट्रेन पे जो चढ़ रही थी, बोर्डिंग डिबोर्डिंग जो प्रोसेस हो रहा था उस टाइम पे वही क्राउडेड क्यों था, ये आपको बताना है, ये आपसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बच्चों फटाफट क्या करो, अपना क्वेश्चन नंबर वन नोट कर लो, ठीक है, वीडियो पॉज करके अच्छे से नोट करो, और उसके बाद भी चलो मैं इसका आंसर आप लोगों को लिखवाता हूं।
तो इसका आंसर बच्चों हम लोग इस तरह लिख सकते हैं कि आंसर नंबर वन कि people were in a hurry to board and other were getting down. भी जो लोग थे, जो जो उनको भी जर्नी करनी थी, वो लोग बहुत हरी में थे, यानी जल्दी में थे कि ट्रेन ना छूट जाए, ट्रेन पे चढ़ ना पाए, कोई प्रॉब्लम ना हो जाए, तो वो लोग जल्दी से जल्दी ट्रेन को बोर्ड करना चाहते थे। बोर्ड यानी ट्रेन पे चढ़ना चाहते थे। अदर वर गेटिंग डाउन, और बाकी जो कुछ लोग ऐसे भी पैसेंजर होंगे जिनका ये स्टेशन आ गया तो वो डीबोर्ड होना चाहते थे। इट मीन्स वो गेटिंग डाउन मीन्स होता है ट्रेन से उतरना, गेटिंग डाउन या डीबोर्ड, इसका मतलब क्या होता है, ट्रेन से उतरना, कि कुछ लोग ट्रेन से उतरना चाह रहे थे और कुछ लोग ट्रेन में चढ़ना चाह रहे थे, ठीक है। The train all at once, और एक ही टाइम पे, क्योंकि ट्रेन रुकी हुई है तो फटाफट कुछ लोग बोर्ड हो रहे थे और कुछ लोग क्या होंगे, डीबोर्ड हो रहे होंगे। तो इस प्रोसेस में जो ट्रेन का जो कोच है वहां पे क्या हो गया, क्राउडेड हो गया था, ठीक है। तो आप लिख सकते हो people were in a hurry to board and other other were getting down the train at same at once, at the same time at once, यानी एक ही बार में एक ही टाइम पर ये दोनों प्रोसेस हो रहा था। इस वजह से आप कह सकते हो वहां पे क्या हो रहा था, रश था या फिर क्राउडेड था, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद जैसे क्वेश्चन नंबर वन आपका कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद नेक्स्ट देखो नीचे क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों आप लोगों के लिए, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर टू में आपसे बोला जा रहा है have you ever travel in a train when. अच्छा, अब आप लोगों के लिए इस क्वेश्चन के अंदर दो चीजें पूछी गई है। सबसे पहले तो आपसे ये पूछा गया कि आपने कभी ट्रेन में ट्रेवल किया है? तो डेफिनेटली आप Class 4 में आ गए हो, अराउंड एट नाइन ईयर ओल्ड आप लोग हो गए हो, तो आठ दस सालों में भी आप लोगों ने कभी ना कभी तो ट्रेन जर्नी की होगी, ठीक है। मैं अज्यूम करके चल रहा हूं कि ज्यादातर बच्चों, मैक्सिमम बच्चों का आंसर क्या होगा, यस होगा, तो मैं यस लिखवा देता हूं, ठीक है। Maybe it may be possible कि कोई बच्चा ऐसा भी हो सकता है जिसने अभी तक जर्नी नहीं की होगी, ठीक है, तो वो बच्चे चाहो तो अपना आंसर नो लिख सकते हो, बट मैं अज्यूम करके चल रहा हूं कि आपने एक बार तो ट्रेन की जर्नी की होगी कम से कम, तो मैंने ये आंसर क्या लिखा, यस लिख दिया। अच्छा, उसके बाद आपने ये भी बताना है व्हेन, कि आपने ये जर्नी कब की थी। भाई ये तो मैं नहीं बता पाऊंगा, ये तो आपको ही बताना पड़ेगा कि फर्स्ट टाइम या फिर सेकंड टाइम या लास्ट टाइम आपने कहाँ जर्नी की थी, ये भी आपको बताना है। तो सिंपली पहले तो मैं आंसर लिखवा देता हूँ yes I have travel in a train many times, ठीक है। आप कहाँ जर्नी की थी तो आप बता सकते हो I travel from Delhi, from Delhi to किसी भी प्लेस का नाम बता सकते हो जहां भी आप जर्नी कर चुके हैं। जैसे मैं बता रहा हूँ कि अलवर, अलवर मैंने जर्नी की है तो मैं बता travel to Delhi to Alwar, या फिर किसी और प्लेस के बारे में भी बता सकते हो कि आई ट्रेवल फ्रॉम दिल्ली की जगह और भी सिटी का नाम बता सकते हो कि I travel from Gujarat to Kerala, जैसे इस स्टोरी के अंदर चल रहा है, तो उस प्लेस के बारे में आप नेम मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो भाई इसमें हाफ पोर्शन तो मैंने आपको करवा दिया, yes I have travel in a train many times, कि भाई ट्रेन में मैंने बहुत बार जर्नी किया हुआ। अब कहाँ से किया है तो उसके बारे में बता सकते हो, फ्रॉम, जैसे मैं एक सिंपली एक आंसर बता रहा हूँ, फ्रॉम दिल्ली टू अलवर, ठीक है, कि मैं दिल्ली से अलवर गया हूँ, ये मैंने बता दिया। या इसके अलावा भी और भी कोई बहुत सारी जगह है जिसके बारे में आप मेंशन कर सकते हो जहां पे भी आपने ट्रेवल किया है। ये बस एक एग्जाम्पल है बच्चों, ठीक है, ये एक एग्जाम्पल मैंने आंसर बताया आपको कि मैंने दिल्ली से अलवर जर्नी किया। कुछ बच्चे कहेंगे सर मैंने तो, मैं तो सर जयपुर में रहता हूँ, ठीक है, मैं कहाँ रहता हूँ, जयपुर में रहता हूँ, और जयपुर से सर मैंने जर्नी की है, भोपाल की जर्नी की है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो कि फ्रॉम, फ्रॉम जयपुर टू भोपाल मैंने ये जर्नी कर रखी है। तो जहां पे भी आपने जैसे भी जर्नी की है उसके बारे में आप मेंशन कर सकते हो बच्चों, ठीक है। चलो अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं कि ओमना की इस जर्नी का थर्ड क्वेश्चन क्या है आपके लिए। What food would you like to take with you when you travel and why? अच्छा, अब आप लोगों से ये बताया जा रहा है, पूछा जा रहा है कि आप ये बताओ जब भी आप ट्रेन जर्नी करते हो, whenever you travel in a train, what kind of food you carry with yourself. भी आप लोग कौन कौन सा सामान, कौन कौन सी चीजें खाने पीने की रखते हो, लेके जाते हो ट्रेन की जर्नी के लिए, वो सारे फूड आइटम के नाम आपको यहाँ मेंशन करने हैं। जैसे यहाँ पे तो सिक्स लाइंस ड्रॉ कर रखे हैं, तो आप चाहो तो सिक्स भी लिख सकते हो, मैक्सिमम ज्यादा भी लिख सकते हो और कम भी लिख सकते हो, आपके अकॉर्डिंग आपका आंसर होगा। कुछ बच्चे कहेंगे सर हम चपाती कैरी करते हैं, चॉकलेट कैरी करते हैं, राइस कैरी करते हैं, जो भी फ्रूट्स कैरी करते हैं, या फिर नमकीन वगैरह, स्नैक्स वगैरह कैरी करते हो, बिस्किट कैरी करते हो, तो वो सारे फूड आइटम जो भी आप कैरी करते हो बच्चों, वो आपको आंसर में लिखना है इसके अंदर, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि भाई जब मैं जर्नी वगैरह करता हूँ तो मैं किस तरह की चीजें रखता हूँ कि I would like to take fruits. भी फ्रूट्स क्या होता है, जल्दी खराब नहीं होते, ठीक है, क्योंकि ये कुक्ड आइटम नहीं है इसलिए इसे कैरी कर सकते हैं। वेजिटेबल, वेजिटेबल भी कैरी कर सकते हैं हम लोग, कोई जो ऐसी वेजिटेबल सब्जी जो खराब ना हो। इसके अलावा कुछ लोग बच्चे जो होते हैं चॉकलेट वगैरह भी कैरी करते हैं कि भाई ट्रेन में चॉकलेट मिले ना मिले, है ना, तो पहले से अपने लिए अरेंजमेंट करके रख लेते हैं सर कि हम चॉकलेट लेके चलेंगे। अच्छा, इसके अलावा बिस्कुट वगैरह भी रखते हैं। और इसके अलावा हो सकता है you may carry some different item also, कि कुछ और भी चीजें हो सकती हैं जो आप कैरी करते हो, वो उसकी चीज के बारे में आप मेंशन कर सकते हो। जैसे मैंने आपको क्या किया, इस फोर आइटम फूड आइटम के बारे में मेंशन किया, आप चाहो तो इसे इंक्रीज भी कर सकते हो, कुछ ज्यादा आंसर भी लिख सकते हो कि I would like to take fruits, vegetables, cloth, chocolates and biscuit when I travel. You can write rice, rice भी रख सकते हो आप लोग, पराठा रख सकते हो आप लोग, चपाती रख सकते हो आप लोग, जो भी चीजें आप कैरी करते हो बच्चों वो अपने आंसर में लिख सकते हो। तो बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बहुत आसानी से आप लोग इसका आंसर कर सकते हो भाई, ठीक है। चलो नीचे भी मुझे आप कमेंट करके बताना, एटलीस्ट फोर फोर आइटम, ठीक है, डिफरेंट होना चाहिए, मेरे जैसा आंसर मत बताना भी, अपना आंसर बताना sir my answer is different और I carry I carry this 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 food item. तो उन सबके क्या करोगे, नेम आप नीचे कमेंट में लिखना। भाई आजकल रिप्लाई नहीं कर रहे हो आप लोग, तो मुझे पता नहीं लगता कि आप लोग स्टडी कर भी रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो बताना मुझे, जो जिस बच्चे ने यहाँ तक वीडियो देख ली है, ठीक है, कि कुछ बच्चे तो आधी वीडियो देख के पहले ही भाग जाते हैं, पूरी वीडियो देखते नहीं, मुझे मालूम है, मुझे पता लग जाता है। हाँ, तो जिन बच्चों ने यहाँ तक देखा है तो वो बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे भाई। अगर आप आंसर नहीं करोगे मैं समझ जाऊंगा आप लोग पूरी पढ़ाई नहीं कर रहे, ठीक है। चलो बताना मुझे आंसर। अच्छा, उसके बाद ये क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद बच्चों अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं बच्ची बच्चों कि हमारे लिए क्या है। What does the ticket checker do? जो Ticket Checker यानी जो टीसी है वो कौन कौन सी एक्टिविटी करता है, यानी कि उसका जो वर्क क्या है ये आपको बताना है कि Ticket Checker यानी जो टीसी है उसका क्या काम होता है बच्चों, ये बताना है। क्योंकि आपने जब ये स्टोरी पढ़ा भी तो स्टोरी में आपने जाना कि जब वो ट्रेन में बोर्ड हो गए, सेटल हो गए थे, उसके बाद टीसी आया था और उसने कुछ कुछ किया था। तो क्या करते हैं Ticket Checker, उसकी जो वर्क प्रोफाइल है उसके अंदर उसका क्या काम है, इसके बारे में आपको बताना है बच्चों इसके अंदर, ठीक है। तो पहले तो आप क्वेश्चन लिख लोगे भी, और क्वेश्चन लिखने के बाद आप सिंपली इसका जो आंसर लिख सकते हो बच्चों कुछ इस टाइप से लिख सकते हो कि answer number four the ticket checker, या फिर आप you can write TC, short में हम लोग क्या बोल देते हैं, टीसी बोल देते हैं। The ticket checker checks the ticket to see that all the passenger have their ticket. कि सबसे मेन काम जो Ticket Checker का होता है वो क्या करता है, जितने भी पैसेंजर ट्रेवल कर रहे हैं वो सारे के सारे जो पैसेंजर हैं क्या वो टिकट कैरी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, या ऐसा तो नहीं कोई विदाउट ट्रेन में, विदाउट टिकट ट्रेन में ट्रेवल कर रहा है, तो उसके ऊपर फाइन भी इंपोज करते हैं ये लोग, ठीक है। लेकिन इतना लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली वन सेंटेंस में अपना आंसर लिख सकते हो। The ticket checker check the tickets to see that the all the passenger have their tickets, तो टिकट है या नहीं है ये सी चेक करते हैं। फर्दर आप चाहो तो भी और भी सेंटेंस बनाना चाहो तो अभी एक ticket checker, a ticket checker impose fine on the people who do not carry a ticket और do not have the reservation. जिनके पास रिजर्वेशन नहीं होता, जिनके पास टिकट नहीं होता, उनके ऊपर वो क्या करते हैं, फाइन यानी कि जुर्माना वगैरह भी लगाते हैं, उनसे पेनल्टी चार्ज करते हैं वो लोग, ठीक है। तो ये सारी चीजें भी आप मेंशन कर सकते हो। तो सिंपली वन सेंटेंस में मैंने आपको ये आंसर लिखवा दिया भाई, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बच्चों वो कुछ इस टाइप से आपके लिए, ये क्वेश्चन नंबर फाइव है भाई, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है how will you recognise the ticket checker. अब जो Ticket Checker है यानी जो टीसी है उसको रिकॉग्नाइज कैसे करोगे, रिकॉग्नाइज यानी उसे पहचानोगे कैसे भाई, आप किसी के फेस के ऊपर तो लिखा नहीं होता कि भी ये टीसी है यानी Ticket Checker है, तो उसको पहचानोगे कैसे, कुछ आइडेंटिटी उसकी वो उसकी कुछ ना कुछ होती है, उसके बारे में बताओ। जैसे आप लोगों ने जब ये स्टोरी पढ़ा था तो स्टोरी में आपने देखा था तो Ticket Checker था उसने क्या क्या पहना हुआ था, ब्लैक कलर का कोट पहना हुआ था। तो आप आप मेंशन कर सकते हो ticket checker wear black coat. अच्छा, उसके बाद यहाँ पे ना उसके बैज वगैरह भी लगे होते हैं, शोल्डर पे उसके बैज भी लगे होते हैं और उसमें लिखा हुआ भी होता है। इसके अलावा उसके उसके जो नेम प्लेट, उसके चेस्ट पे एक नेम प्लेट भी होते हैं जिसमें उसका नाम लिखा होता है और उसकी जो डेजिग्नेशन है यानी कि जो उसकी पोस्ट है वो भी मेंशन होती है। और फर्दर उसके पास आई कार्ड भी होता है, चाहो तो आप आई कार्ड भी मांग सकते हो देखने के लिए उनसे, ठीक है। तो ये सारी कुछ इंफॉर्मेशन है जो आपको पता होनी चाहिए कि जो एक टिकट कलेक्टर है यानी कि एक Ticket Checker है, टीसी जो है वो किस टाइप का होता है, तो ये पहचानने में आपकी हेल्प करने वाला है। चलो अब आंसर जो लिखेंगे बच्चों कुछ इस टाइप से लिखेंगे। The ticket, ticket checker wear a black coat with a name tag in his chest. जो Ticket Checker होता है, टिकट कलेक्टर या फिर भी बोल देते हैं हम लोग, या Ticket Checker जो होता है वो क्या पहनता है, एक ब्लैक कलर का कोट पहनता है और उसके चेस्ट पे क्या होता है, एक नेम टैग होता है या फिर आप कह सकते हैं कि नेम प्लेट होता है, यानी कि एक टैग लगा के रखता है उसके चेस्ट पे जिसपे उसका नाम लिखा होता है और उन नेम के अलावा डेजिग्नेशन भी लिखा हुआ होता है कि भाई ये ये उसका नाम है, ये ये इसकी पोस्ट है, इस तरह से लिखा होता है। फर्दर आप ये भी बोल सकते हो, अब badge will be present on the both of his shoulder, उसके कंधे पे एक बैज भी लगा होता है, ठीक है, और उस बैज पे लिखा होता है टीटीई लिखा हुआ होता है और क्या शो करता है कि बैज लिखा होता है present on his shoulder showing TTE which means travelling ticket examiner. क्या लिखा होता है कि ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर, ये चीज लिखी हुई होती है। देखो जैसे आपने ये पिक्चर जो देखा बच्चों, इस पिक्चर में ये जो टीसी है इसके यहाँ बैज पे भी यहाँ पे एक टीटीई जैसा एक बैज लगा होता है जिससे हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये कौन है, ये एक टीसी है। और इसके अलावा मैंने आपको बताया कि उसमें एक नेम, नेम प्लेट टाइप का जैसा ना चेस्ट पे वो टैग भी लगा होता है जिसमें उसके नाम लिखा होता है, उसकी जो भी पोस्ट होती है वो चीज लिखी होते हैं, जिससे आप लोग क्या कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो कि हाँ भाई यही यही टीटी है। फर्दर अगर आपको अगर फिर भी डाउट हो तो आप लोग क्या कर सकते हो, आई कार्ड मांग सकते हो कि अंकल आई कार्ड दिखा दो हमें अपना, तो थोड़ी देर के लिए आपको आई कार्ड दिखा देंगे, देंगे नहीं भाई दिखाएंगे बस कि हाँ मैं ही टीसी हूँ। कभी आप ट्रेन जर्नी करो तो उनसे एक बार रिक्वेस्ट करना, वो आपको दिखा भी देंगे, ठीक है। तो बच्चों ये था भैया आपके लिए क्वेश्चन नंबर 5। अच्छा आप सोच रहे हो सर आगे जर्नी में स्टोरी में क्या हुआ, तो भाई वो हम लोग करेंगे सेकंड पार्ट में करेंगे, ठीक है। तो भाई ये एक वीडियो है आपकी इंग्लिश की बुक से नसरुद्दीन एम, तो इस वीडियो को भी जरूर देखना और इसके साथ साथ अदर सब्जेक्ट की वीडियो भी इस चैनल पे आप देख सकते हो। चलो फिर अभी के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, वीडियो कैसी लगी वो भी आप कमेंट में लिख सकते हो। अगर इस वीडियो से आपने कुछ भी सीखा हो या फिर आपको इस वीडियो से कोई भी बेनिफिट होता है बच्चों, तो प्लीज भाई इस वीडियो को लाइक जरूर करना भाई। बहुत कम बच्चे लाइक करते हैं तो मुझे लगता है शायद आप लोगों को वीडियो पसंद नहीं आ रही है, ठीक है, तो मुझे बताया करो लाइक करके, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पे। और हाँ, अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर लो भाई, ठीक है। चलो बाय बाय।